नमस्कार दोस्तों, और आज हम एक ऐसे poultry farm पर आए हैं जो बहुत ही बढ़िया लोकेशन पर बना हुआ है। सबसे पहले हम आपका परिचय करा देते हैं जो फार्म के ओनर है उनसे।
नमस्कार जी, मेरा नाम भूपेंद्र है और ज़िला बिजनौर, उत्तर प्रदेश। ये काम हमने अभी शुरू करा है समथिंग एक महीने से।
कितने बच्चे पालते हो आप इसमें?
एक हज़ार।
और फार्म की चौड़ाई और लंबाई के बारे में बता दीजिए कि कितनी लंबाई है इसकी और कितनी चौड़ाई है।
नब्बे फीट लंबा है और पच्चीस फीट चौड़ा है।
दोस्तों, अभी इनको केवल एक महीना हुआ है स्टार्ट करे हुए और अभी इन्होंने ये पहला बैच डाला है और इसमें इन्होंने ये ब्रॉयलर chicks पालने शुरू किए हैं और ये लगभग पंद्रह से सोलह दिन के हो चुके हैं और वेट भी मुझे लग रहा है कि काफ़ी अच्छा गेन कर रहे हैं। तो भाई देखो, शुरुआत में मैनेजमेंट में कम से शुरू करोगे तो ज़्यादा अच्छा है। कितने chicks आपने बताइए? एक हज़ार। सही है, एक हज़ार chicks से सभी farmer शुरू कर सकते हैं। तो भाई आप मुझे फीड दिखाइए, दाना कौन सा इस्तेमाल कर रहे हो आप?
यो पशुपति का।
तो देखिए दोस्तों, ये पशुपति का फीड इस्तेमाल कर रहे हैं। इसका रिजल्ट तो अभी बाद में पता चलेगा इनको, जब ये पूरा बैच सेल कर देंगे। मतलब अभी तो कुछ नहीं कह सकते फीड के बारे में। तो सभी दोस्तों को मैं दिखाना चाहता हूँ, इन्होंने जो शेड बनाया है वो सीमेंट वाली शीट या फिर मेटल वाली शीट का नहीं बनाया, इन्होंने कच्चा शेड बनाया, मतलब बांस का इस्तेमाल किया है और ऊपर पॉलीथीन का इस्तेमाल किया है। तो इससे गर्मी में फ़ायदा मिलेगा इनको। वैसे तो यहाँ के मौसम के हिसाब से ये चल जाएगा, लेकिन आपके यहाँ पर क्या पता कैसा मौसम हो, तो आप उसके हिसाब से ही बनाएं। कच्चा फार्म एकदम से बनाना ऐसे ही शुरू ना करें, पहले मौसम ज़रूर देखें। और अभी गर्मी के टाइम देखो बहुत ही आराम से मुर्गा बैठा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं भाई से जानना चाहता हूँ कि इस फार्म को बनाने में इनका खर्चा कितना आया?
यही कोई पचास साठ हज़ार।
बस केवल पचास साठ हज़ार में इन्होंने पूरा फार्म तैयार कर दिया। मतलब जो इनका ज़्यादा खर्चा आया वो जाली पर आया और ऊपर जो इन्होंने ये बनाया है इस पर इनका ज़्यादा खर्चा नहीं आया। तो ये सेटअप ऐसा है जो कि एक छोटा farmer, मतलब जो शुरुआत कर रहा हो, वो इस तरह का सेटअप तैयार करके मुर्गी पालन शुरू कर सकता है। तो अभी आपको मैं और भी ज़्यादा दिखा देता हूँ इन्होंने मैनेजमेंट क्या किया है। नीचे चावल के छिलकों की भूसी का इस्तेमाल किया है। तो शुरुआत में आप यही करिए, रेत पर मुर्गी पालन ना करें शुरुआत में, क्योंकि उसमें क्या होता है सफाई में आपको परेशानी होगी बाद में। वो आप तब कर सकते हो जब आपको कुछ एक्सपीरियंस हो जाए, लेकिन शुरुआत में आप इसी तरह से मैनेजमेंट करिए। और अभी भाई आप पानी का क्या इंतज़ाम कर रहे हो इसमें? पानी आपने, मैं देख पा रहा हूँ मैनुअल ड्रिंकर लगा रखे हैं अपने आप, तो कहाँ से लाते हो आप पानी?
नल है बाहर, वहाँ से लेकर आते हैं।
तो देखो शुरुआत में आप ऑटोमेटिक ड्रिंकर ना लगवाएं, शुरुआत में केवल आप मैनुअल ड्रिंकर, जो ये छोटे ड्रिंकर आप देख पा रहे हो, इस तरह के इस्तेमाल कर सकते हो। जब मुर्गा थोड़ा और बड़ा हो जाएगा, थोड़े बिग ड्रिंकर आते हैं, मैनुअल ड्रिंकर रहते हैं वो भी, उनमें पानी पलटा जाता है, तो सुबह में आप लगा सकते हो और वो लगभग शाम तक चलता रहेगा। तो दो टाइम आपको काम करना पड़ेगा, चाहे अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन नहीं है या फिर आपके आसपास कोई समरसेबल नल नहीं है, तो आप इस तरह का इंतज़ाम करके फार्म को शुरू कर सकते हो।
तो भाई जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी नहीं है, आप लाइट का इंतज़ाम कैसे करते हो रात के समय?
यही बैटरी से जलाते हैं इलेक्ट्रॉनिक।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये बैटरी से एलईडी लाइट जलाते हैं, जो कि पूरे फार्म में रोशनी रखती है, उसी में ये फ़ीड खाते रहते हैं chicks. तो आप भी बिना इलेक्ट्रिसिटी के इस तरह का इंतज़ाम करके फार्म में मुर्गी पालन कर सकते हो। इन्होंने कोई सोलर पैनल या कोई अलग से इंतज़ाम नहीं कर रखा, ये घर से बैटरी चार्ज करके यहाँ पर ले आते हैं और रात को फार्म में अच्छी तरह से इनका मैनेजमेंट हो जाता है। तो अभी मैं इनका पूरा फार्म आपको बाहर से भी दिखा देता हूँ। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी इनकी यहाँ की लोकेशन, हवा भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चल रही है और यहाँ का एनवायरनमेंट भी अच्छा है, क्योंकि गांव और शहर से काफ़ी दूर है, पॉपुलेशन से काफ़ी ज़्यादा दूर बना हुआ है। तो आप भी अगर फार्म को बनाना चाहते हो, सबसे पहले तो अपने आसपास देखें कि कहीं पर कोई आबादी वाला क्षेत्र तो नहीं है, और अगर आपको ऐसी लोकेशन मिल जाए तो शुरुआत में ये रहता है कि सभी फार्म के आसपास पक्की रोड नहीं होती। तो अगर आप एक हज़ार चिक से शुरुआत करोगे तो ऐसी कोई बात नहीं है, कहीं पर भी आप फार्म को बना लीजिए, आप सेल कर पाओगे। लेकिन अगर आप ज़्यादा बड़े लेवल पर शुरू करोगे, जैसे पाँच हज़ार छः हज़ार मुर्गों को पालोगे, तो उसमें आपको पक्की रोड का भी इंतज़ाम रखना होगा। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा आपका ये शेड देख करके, और सभी किसान भाइयों को मैं दिखाना चाहता हूँ, साइड में इन्होंने लोहे के पाइप का इस्तेमाल किया है और सेंटर में आप देख सकते हो लकड़ी के जो बल्ली रहती है, लकड़ी रहती है, उसका इस्तेमाल किया है। साइड में मजबूती है जिससे कि तेज़ हवा में या आंधी में कोई नुकसान ना पहुंचे। तो आप भी इस तरह का इंतजाम करिए, जाली मजबूत रखिए साइड में, ऊपर चाहे तो आप इस तरह का रख सकते हो, बस मौसम का ध्यान रखें क्योंकि सभी जगह का मौसम अलग होता है। तो दोस्तों आने वाले समय में हम और भी ज़्यादा poultry farm पर विजिट करेंगे और जितने भी खेती से जुड़े हुए बिजनेस हैं उन सभी को कवर करने की कोशिश करेंगे।